इस कमिशनर भौदय जौतम उद्धनगर और डीसीपी ग्रेटर नुएडा भौदय के कुशन लर्देशन में आज शाम को प्रादियों के वृद्ध चेकिंग चल लही थी, वहाँ पर सो नालिज पार्क और इनकी टीम सारदा गोल चक्कर के पास चेकिंग कर रही थी, तब ही एक तेजगती से आती हुई सपेद रंकी सफारी ने वहाँ पर चेकिंग बेरियर को टक्कर मारते हुए, टेल वे लाइन की तरफ भागी, इन लोगों ने उसका पीछा किया तो गाड़ी खराब होने के कारण से छोड़ करके दो व्यक्ति भागे, पुलिस ने प्रसिचित तरीके से इनको घेरा बंदी की, तो अपरादी ने पुलिस के उपर फायर कर दिया, पुलिस ने उनको काबू करने के लिए फायर किया, जिसमें कि एक व्यक्ति नितेश पत् इसको ततकाल उप्चार के लिए रवाना कराया जा रहा है, जो इसका एक अन्यसाथी प्रार है, उसकी तलास की जा रही है, गाड़ी को चेक किया गया है, तो गाड़ी में काफी लोहे का सामान भरा हुआ है, जो समुपता कहीं से छोड़ी किया हुआ प्रतीत हो रहा है, इ की जा रही है